जब आपके दूध के दांत टूट जाए तब आप मेरी बराबरी करना। अभी चुपचाप यहाँ से चले जाओ। अरे अरे, आप कहाँ चल दिए? जरा रुकिए और मेरी बात सुनिए। कभी तो आपने अपने बड़ों से ये ज़रूर सुना होगा, तुमसे तो बात करने का ही कोई फ़ायदा नहीं है, अभी तो तुम्हारे दूध के दांत भी नहीं टूटे। या फिर कहीं आप मुझे ये तो नहीं कहना चाहते, अभी तेरे दूध के दांत नहीं टूटे और मुझे समझाने लगी। <laughs> आप किस सोच में पड़ गए? मैं और कुछ नहीं, बस मिल्क टूथ न टूटना इस मुहावरे का अर्थ समझाना चाहती हूँ, मतलब अनुभवी होना। और आज के एपिसोड में एक अहम जानकारी देकर आपका अनुभव या यूँ कहे कि आपका नॉलेज बढ़ाना चाह रही हूँ।
डेंटल टॉक इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए तथा लाइक और शेयर कीजिए। दांतों की बीमारियों से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
नमस्कार व्यूवर्स, मैं Dr. Chaitali. आइए अपने उन एंशियस पेरेंट्स के क्वेश्चंस के आंसर देती हूँ जिन्होंने मुझे मेल से कांटेक्ट किया है। इंस्टाग्राम फैमिली में भी मुझे कुछ डीएम्स मिले हैं। आप मुझसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। व्यूवर्स, आपको मेरे सभी social media handles description box में मिल जाएंगे। अपने लास्ट एपिसोड में मैंने बच्चों में milk teeth निकलने के समय क्या-क्या परेशानियां हो सकती है और उन्हें कैसे हैंडल करना है और टीथ ग्राइंडिंग इन किड्स पर अलग-अलग वीडियोस में डिटेल में समझाया है। आशा करती हूँ कि आप अपने बच्चों को नींद में भी ऑब्जर्व करते हैं। बच्चों के विकास के कई फेजेस होते हैं। इसमें milk teeth आना और टूटना दोनों शामिल है। milk teeth आने और टूटने का एक सही समय होता है। कई बार इन दांतों को टूटने में देरी होती है, लेकिन इसका कारण आपको पता नहीं होता। ऐसे में milk teeth आने और टूटने से जुड़ी सारी जानकारी आपको देना चाहती हूँ। बच्चे के पैदा होने के बाद जो दांत निकलते हैं उन्हें मिल्क टूथ यानी कि दूध के दांत कहा जाता है। इस और इन milk teeth के टूटने के बाद ही परमानेंट टीथ निकलते हैं। बच्चों के टोटल 20 milk teeth होते हैं जो अलग-अलग समय पर निकलते हैं। सबसे पहले बच्चों के लोअर जॉ यानी कि निचले जबड़े के बीच के दो दांत यानी कि सेंट्रल लोअर इंसाइजर्स आते हैं। फिर ऊपर के जॉ यानी कि ऊपरी जबड़े के बीच के दो दांत निकलते हैं। इनके बाद धीरे-धीरे बाकी के दांत निकलते हैं। ये एक चार्ट है जिसमें बच्चों के milk teeth निकलने का समय दिया गया है। ऊपर के जबड़े के दांत, नीचे के जबड़े के दांत। और ये एक चार्ट है जिसमें बच्चों के मिल्क टूथ यानी कि दूध के दांत गिरने का समय है, उसी के साथ परमानेंट टीथ आने का समय है। अब बात करते हैं milk teeth टूटने की। बच्चों के milk teeth 6 से 7 साल की उम्र में ही टूटना शुरू हो जाते हैं और लास्ट टूथ 12 साल की उम्र तक टूट जाता है। जब milk teeth गिर रहे होते हैं तो इसके पीछे न्यू परमानेंट टीथ उभर कर सामने आते हैं। क्या आप जानते हैं कि अप्रोक्सीमेटली 4 साल की उम्र से ही बच्चों के जॉ की बोन बढ़ने लगती है और दूध के दांतों के बीच जगह बनने लगती है और इस तरह से यही जगह परमानेंट टीथ के लिए रास्ता बनाते हैं। जैसे जैसे ये milk teeth यानी कि दूध के दांतों की जड़ें यानी कि रूट से बढ़ते हैं, milk teeth धीरे धीरे लूज हो जाते हैं और टूट कर गिर जाते हैं।
और इस तरह आपके बच्चे के 20 प्राथमिक दांतों की जगह 32 परमानेंट दांत आ जाते हैं। बच्चों के दूध के दांत टूट जाने पर संभाल कर क्यों रखना चाहिए? बच्चों के साथ साथ आप भी काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं जब आपके बच्चे के मिल्क टूथ टूटने लगते हैं। किसी किसी के बच्चे के milk teeth टूटना काफ़ी बैड एक्सपीरियंस और तकलीफ देह हो सकता है। कुछ लोग जब बच्चे के milk teeth टूटते हैं तो उसे रुई में लपेटकर गमले में मिट्टी में दबा देते हैं। कुछ अपने बच्चे को बोलते हैं कि एक नन्ही परी ले जाएगी और अपने छोटे बेबी को देगी और बदले में आपको एक परमानेंट टूथ देगी। वीवर्स, अब मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि बच्चे के milk teeth को लाइफ टाइम तक संभाल कर रख सकते हैं और ऐसा करने के पीछे कई वजह है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर करूंगी और मेरी सलाह है कि आप भी इस बात को ध्यान से सुनें और फॉलो भी करें। हम सभी अपने बच्चे को लेकर बहुत सेंसिटिव होते हैं और उसकी ज़रा सी भी तकलीफ हमसे देखी नहीं जाती, चाहे वो उसके मिल्क टूथ ही टूटने का फेस क्यों ना हो। यदि आप जानते हैं कि आपके बच्चे को लाइफ लॉन्ग किसी भी सीरियस बीमारी से बचाया जा सकता है तो मेरी मानिए और अपने बच्चे के इस टूटे दांत को संभाल कर रखें, क्योंकि इसका कनेक्शन बच्चे की हेल्थ से जुड़ा है। दरअसल बच्चे के milk teeth को संभाल कर रखने का सीधा संबंध आपके बच्चे के सेहत से जुड़ा है। आपके बच्चे का दांत डेंटल स्टेम सेल्स को एक्सट्रैक्ट करने में यूज़ हो सकता है, जिसके आपका बच्चा कई खतरनाक बीमारियों से बच सकता है। हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी सेल्स से बनी हुई है। इनमें से स्टेम सेल्स सबसे यंग होते हैं, जो कि और भी कई तरह के सेल्स बना सकते हैं। इन स्टेम सेल्स को बच्चे के मिल्क टूथ से एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है। अगर बच्चे के मिल्क टूथ को सही तरीके से संभाल कर रखा जाए तो बाद में इससे और भी स्टेम सेल्स बनाए जा सकते हैं, जो किसी भी तरह के डैमेज सेल्स को रिप्लेस कर सकता है। स्टेम सेल कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से लड़ने में भी आपके लिए मददगार हो सकता है। इन स्टेम सेल्स को स्टोर करना काफ़ी खर्चीला हो सकता है। बहुत से पेरेंट्स अपने बच्चे के दांत के स्टेम सेल्स को प्रिजर्व रखने के लिए काफ़ी खर्चा करते हैं ताकि बच्चा जानलेवा बीमारियों से बच सके। हाल ही में हुए स्टडीज़ के अनुसार एडल्ट स्टेम सेल से बच्चों के दांत से निकाली गई स्टेम सेल्स में ज़्यादा पोटेंशियल होता है। स्टेम सेल्स शरीर की वो कोशिकाएं होती है जो विभाजित होकर अन्य प्रकार की कोशिकाओं को निर्माण करती है। Stem cell banking में इन सेल्स को बेहद कम तापमान पर लिक्विड नाइट्रोजन के वेपर फेज के साथ विशेष स्थितियों में प्रिजर्व किया जाता है। स्टेम कोशिकाओं की मदद से 80 बीमारियों का इलाज हो सकता है, जैसे कि paediatric cancer, aplastic anaemia, type one juvenile diabetes, paediatric brain injury, leukaemia and lymphoma जैसी कुछ विशेष कैंसर, फिर metabolic related problems, blood disorders like thalassaemia major etcetera शामिल है। अगर किसी के परिवार में इन बीमारियों का इतिहास रहा है तो आपको स्टेम सेल प्रिजर्व ज़रूर करने के बारे में सोचना चाहिए। स्टेम सेल्स को स्टोर करना भले ही एक्सपेंसिव है, लेकिन ये आप पर निर्भर करता है कि आपको ये करना चाहिए या नहीं। तो देखा आपने कि आपके बच्चे के milk teeth गिरने के बाद भी कितने प्रीशियस है।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।